हिमाचल, जम्मू कश्मीर, हरियाणा, उत्तराखंड में COPD की चपेट में सबसे अधिक लोग हैं। रोजाना आईजीएमसी अस्पताल के OPD की हम बात करें तो 85 फीसदी जो मरीज है COPD के हैं और 40 साल से अधिक आयु के लोग सबसे ज्यादा इसकी चपेट में है। COPD आमतौर पर सिगरेट पीने के कारण होता है। हालांकि लंबे समय तक फेफड़ों में जलन पैदा करने वाले अन्य कारकों जैसे धूम्रपान के धुएं के संपर्क में रहना COPD को बढ़ावा दे सकता है। COPD के कारण वायु मार्गों से कम हवा बहती है और नलिकाएं आपके फेफड़ों से हवा को अंदर और बाहर ले जाती है, जिसमें काफी दिक्कतें आ जाती है। बचपन और किशोरावस्था के दौरान धूम्रपान और धूम्रपान के संपर्क में आने से फेफड़ों की वृद्धि और विकास धीमा हो जाता है, जिससे ये बीमारियां बढ़ रही है।
हमारे देश में Jammu and Kashmir, Haryana, Himachal, Uttarakhand में COPD की प्रिवेलेंस बहुत ज़्यादा है। उसकी एक रीज़न smoking है। आम, तो, तो, यानी इसकी इफेक्ट होते हैं लॉन्ग टर्म smoking करने के बाद। इसमें लंग जो डैमेज होते हैं वो परमानेंट होते हैं और ये प्रोग्रेस भी करते जाते धीरे धीरे। सो smoking की कोई सब जितने भी इफेक्ट है बॉडी में बुरा इफेक्ट ही है। इसको डेफिनेटली smoking से हमें बच के रहना चाहिए।
सर।
smoking छोड़ के भी हमारे देश में एक इम्पोर्टेंट और भी एक पॉल्यूशन और भी एस्पेक्ट है, उसको हम बोलते हैं नॉन smoking रिलेटेड COPD। बहुत सारी फैक्टर होते हैं उसमें। इंडोर एयर पॉल्यूशन, जैसा हम विंटर की टाइम चूल्हा जलाते, हीटिंग पर्पस में भी जलाते, बाहर भी आपने देखेंगे रोड साइड में लकड़ी वगैरह जला के लोग आग सेकते, इससे जो धुआं निकलते ये फेफड़े के लिए बहुत ही नुकसानकारक होते। खेती में जो स्प्रे करते, फिर खेती में जैसा क्रॉप बर्निंग होते, उससे भी जो धुआं निकलते वो भी लंग के लिए क्षतिकारक होते। प्लस आपको आउटडोर एयर पॉल्यूशन, आपको पता है जो नॉर्दर्न इंडिया में particularly Delhi, parts of UP, Haryana, इसमें पॉल्यूशन इस टाइम ज़्यादा होते। ये सारी लॉन्ग टर्म में बहुत सारी बॉडी में इम्पैक्ट करते हैं, उसमें बहुत सारी बीमारी हो सकता है, सिर्फ लंग डिजीज ही नहीं हार्ट डिजीज भी हो सकता है ये सब चीज़ों से। बहुत मतलब पेशेंट जो आईजीएमसी में आते हैं, एग्जैक्ट डाटा तो हमने अभी नहीं दे पाएंगे, बट बहुत पेशेंट आते हैं। मैक्सिमम OPD में जो एक दिन में जो पेशेंट होते हैं उसमें रेस्पिरेटरी रिलेटेड पेशेंट सबसे ज़्यादा होते हैं और उसमें जो एज फोर्टी इयर्स के ऊपर वाले होते हैं उसमें COPD बहुत ही कॉमन है। हमें OPD में पर डे 10 से 20 तो COPD पेशेंट मिलते ही है। तो एस्थमा पेशेंट भी हमें बहुत मिलते, ट्यूबरक्लोसिस भी बहुत मिलते। हम स्मोकिंग में जो बात कर रहे हैं सिर्फ COPD ना छोड़ के भी बहुत सारी कंडीशन होते हैं। टीबी एक इम्पॉर्टेंट कंडीशन है, हमारे देश में टीबी स्मोकिंग से रिलेटेड है। तो बहुत सारी बीमारी हमें मिलते ही रहते डेली। हम क्या करते इसमें, हम सिर्फ ट्रीटमेंट पार्ट में इम्पोर्टेंस नहीं देना चाहिए अकेला, इसमें प्रिवेंटिव पार्ट भी इक्वली इम्पोर्टेंट है। जो पेशेंट की हेल्दी लाइफस्टाइल है, हम उसमें हमें उसमें एम्फेसाइज करना चाहिए। स्मोकिंग छोड़ने के लिए आईजीएमसी में स्मोकिंग सेसेशन क्लिनिक है, डी एडिक्शन क्लिनिक है। हम पेशेंट को साइकेट्रिक में भेजते हैं स्मोकिंग सेसेशन करने के लिए। तो ट्रीटमेंट कोई बीमारी की सिर्फ दवाई से नहीं होते, प्रिवेंशन पार्ट भी हमें ध्यान देना चाहिए।